हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अरविंद कुमार और आपका Ascent Purnea चैनल में स्वागत है। ऑनलाइन का जमाना है, आप लोग ऑनलाइन एग्जाम्स के फॉर्म भरते हैं। प्रॉब्लम ये होती है कि आप फोटो को कैसे अपलोड करें या अगर आपने Signature किया है तो उसके Size को छोटा कैसे करें, क्योंकि जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं तो वहां पे Size लिमिटेशन होता है या रेजोल्यूशन का आपको Size होता है कि इतना ही रेजोल्यूशन का फोटो आपको अपलोड करना है। तो प्रॉब्लम आता है, आप लोग कर नहीं पाते हैं, then आपको कैफे जाना पड़ता है, वहां लंबी चौड़ी भीड़ है, पैसा अलग खर्च होता है। ये सब काम अब आप घर बैठे ऑफलाइन अपने कंप्यूटर पे कर पाएंगे और फ्रेंड्स गारंटी के साथ एक मिनट में कर पाएंगे। बहुत ही आसान है। आप अपने 14 MB file को आप 14 KB में तुरंत कन्वर्ट कर सकते हैं और आप आसानी से ऑनलाइन अपना ही नहीं भर सकते बल्कि अपने फैमिली मेंबर्स, फ्रेंड और दोस्तों का भी फॉर्म भर सकते हैं और आप यहाँ पे एक्सपर्ट बन सकते हैं। तो दोस्तों चलते हैं हम लोग अपने वीडियो की ओर। हेलो फ्रेंड्स, मैंने अपना फोटो खींच के यहाँ पे अपने डेस्कटॉप में मैंने यहाँ पे डाल दिया है, जिसका कि मैं Size यहाँ पे रिड्यूस करना चाहता हूँ। और ऑनलाइन फॉर्म भरने में आपको Signature की भी आवश्यकता होती है, वो भी मैंने यहाँ पे डेस्कटॉप में मैंने यहाँ पे डाल दिया है। और मैं इसका ओरिजिनल Size दिखाऊंगा और उसको मैं रिड्यूस करके दिखाऊंगा कि जो Size है वो किस, किस हिसाब से इसको हम कम कर पाते हैं। तो सबसे पहले मैं इस फाइल को यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ और कंट्रोल we से यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो ये मेरा फोटो का कॉपी हो गया और ये जो मैंने सिग्नेचर्स यहाँ पे किए थे उसका मैंने यहाँ पे डेटा यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। अब मैं आपको यहाँ पर एक बार ओरिजिनल वैल्यूज इसकी कितनी है वो यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए दिखा रहा है ये 13 MB का Size है, nine two eight zero into six nine double four है। तो इसको हम राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी से भी मैं यहाँ पर आपको चेक करके ओरिजिनल वैल्यूज यहाँ पर आपको दिखा दे रहा हूँ। तो 9280 पिक्सल्स और जो हाइट है 6944, ठीक है। और उसी तरह से अब हम नीचे जाते हैं तो यहाँ पे हमको Size 13 MB का ये Size हमको यहाँ पे दिखा रहा है, जिसको कि हमें 14 15 MB में कन्वर्ट करना है। उसी तरह से ये Signature का जो ओरिजिनल फाइल है, जब इसका हम यहाँ पे Size चेक करते हैं तो Size चेक करते हैं तो यहाँ पे देखिए 9280 मल्टीप्लाई बाय 6944 पिक्सल्स का है और इसका Size जब आप देखेंगे तो 14.6 MB का Size है और ये हमें फॉर्म के लिए, ऑनलाइन फॉर्म के लिए इसको हमें कन्वर्ट करना है। तो हम यहाँ पर इसे पेंट सॉफ्टवेयर की मदद से कन्वर्ट करेंगे। तो ये फोटो को मैंने क्लिक करके पेंट आइकन पे जैसे ही हम छोड़ेंगे तो पेंट सॉफ्टवेयर ओपन भी हो जाएगा और वो साथ में फोटो भी ओपन हो जाएगी। तो बहुत बड़ा ये फोटो है, तो यहाँ पे Size का है तो मैं थोड़ा सा इसमें रिसाइज ऑप्शन से जाके इसके Size को हम यहाँ पे थोड़ा सा छोटा करेंगे और पिक्सल्स भी देख लीजिए 9280 और 6944 यहाँ पे आपको दिखा रहा है। तो अभी मैं परसेंटेज के हिसाब से जाता हूँ तो यहाँ पे मैंने इसको 10% क्लिक किया तो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों Size यहाँ पर वो चेंज हो गया, क्योंकि यहाँ पे मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो यहाँ पर रखा हुआ था। तो इसके कारण से हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों समान स्वरूप से वो अपना फाइल के Size को चेंज करता है। ओके करते हैं तो देखिए ये मेरा ओरिजिनल Size यहाँ पे आ गया। अभी भी ये बहुत बड़ा है। अब इसमें से आप चाहें तो इसका Size मैं थोड़ा सा यहाँ पे रिड्यूस कर देता हूँ। अब आप इसमें जितना Size इसमें अपने फोटो के लिए चाहते हैं उसको चाहें तो आप क्रॉप भी कर सकते हैं। सेलेक्ट में जाए, यहाँ रेक्टेंगुलर सिलेक्शन सेलेक्ट करें और जितना साइज आप चाहेंगे उतना यहाँ पे आप सेलेक्ट करने के बाद आप जैसे ही यहाँ पे क्रॉप करेंगे वो आपका इमेज साइज देखिए यहाँ पे थोड़ा सा रिड्यूस हो गया। आप जितना आपको चाहिए वो आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। अब आप इसका थोड़ा पिक्सल्स कम कर देते हैं तो फिर हम रिसाइज में जाएंगे। इस बार हम परसेंटेज की बजाय पिक्सल्स में जाएंगे। कितना बार फॉर्म में लिखा रहता है कि इतना बाई इतना पिक्सल्स का होगा, तो आप डायरेक्ट पिक्सल्स यहाँ डाल के आप अपने इमेज साइज को उस साइज के हिसाब से कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर 160 यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ। अपने आप ये देखिए यहाँ पे 153 आ गया। और उसके बाद जब मैंने यहाँ पे ओके कन्वर्ट किया तो अब मैं इसको ओरिजिनल साइज कर देता हूँ। ये देखिए ये मेरा 100% साइज का है, ये मेरा यहाँ पे इमेज आ गया जो कि मैं ऑनलाइन फॉर्म में भरना चाहता हूँ। तो देखिए कभी-कभी इसमें नाम लिखने की भी आवश्यकता पड़ती है, तो आप यहाँ पे फॉन्ट है टेक्स्ट, इस पे आप क्लिक करके यहाँ पे आप क्लिक कर दें और यहाँ पे आप अपना नाम जो है वो आप वहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो चलिए मैंने यहाँ पे अरविंद कुमार लिखा, चूंकि ये बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट है, आप ओपैक पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए व्हाइट कलर का इस तरह से वो इमेज यहाँ पे आपको नजर आ रहा है। आप इसमें अपने फोटो में यहाँ पे आप नाम भी वहां पे आप सेट कर सकते हैं। अब इस फोटो को मैं यहाँ पर सेव करता हूँ और उसके बाद मैं साइज देखता हूँ कि ये साइज इसका कितना रिड्यूस हो गया। तो चलिए मैंने फाइल को यहाँ पे सेव क्लिक कर दिया। अब मैं इस फाइल को यहाँ पर क्लोज कर देता हूँ। अभी आप यहाँ पे जब जाके देखने का प्रयास करेंगे तो ये अभी आपको ओरिजिनल साइज ही दिखाएगा। तो पहले आप एक बार इसको रिफ्रेश कर देंगे। अब आप यहाँ पे जाके राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जाते हैं। अब आप देखिए कि इसका साइज कितना रिड्यूस हो गया। तो देखिए 160 बाई 153 पिक्सल्स हो गया। और अभी साइज जो था वो आप यहाँ पे देखिए 15.7 केबी में कन्वर्ट हो गया। कहाँ पे 14 एमबी का फाइल था और ये 15.7 केबी में ये कन्वर्ट हो गया है। और उसी तरह से आप अपने सिग्नेचर्स को भी यहाँ पर आप एडिट कर सकते हैं। तो आप इसको या तो इस पर ड्रैग करके डाल दें या आप इसी को राइट क्लिक करके ओपन विद में जाके और यहाँ पे आप पेंट अगर सेलेक्ट करते हैं, इस तरह से भी आप उसी स्कैन्ड इमेजेस को आप अपने पेंट सॉफ्टवेयर में एडिट कर सकते हैं। साइज मैं भी इसका रिड्यूस कर देता हूँ। तो इस बार मैंने परसेंटेज में गया और मैं, मैंने यहाँ 10% का साइज रखा। तो देखिए वो जो आपका स्कैन्ड इमेजेस है वो अपने आप रिड्यूस हो गया। अब आप इसको यहाँ पर इसमें आप इसका जितना पोर्शन का आप सिग्नेचर स्कैन करके भेजना चाहते हैं उतना सेलेक्ट करके आप वहां पे इसको क्रॉप कर दें। और अब यहाँ रिसाइज में जाके इस बार पिक्सल्स के हिसाब से इसको चेंज कर दें। तो चलिए मैं इसको यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ। मैंने 400 यूज किया तो 400 इंटू वर्टिकल 124 एस्पेक्ट रेशियो के हिसाब से उसने अपने आप ले लिया। और आप ओके करें तो देखिए ये आ गया। अब मैं अपने फाइल को सेव कर देता हूँ। तो इस बार मैं ये देखता हूँ कि 14 एमबी का फाइल कितना में मेरा चेंज हो गया। तो देखिए यहाँ पे पहले आप रिफ्रेश जरूर कर लेंगे।
और अब उसके बाद प्रॉपर्टीज में जाके देखते हैं तो वहां पे डिटेल्स में देखते हैं तो ये देखिए 400 पिक्सल्स मल्टीप्लाई बाय 124 का रेजोल्यूशन है। और साइज अब आप देखें यहाँ पर तो 13.4 केबी, तो जो कि अपलोडेड 20 केबी से कम का होना चाहिए, तो वो इमेज भी कन्वर्ट हो गया और आपका Signature भी जो हमने स्कैन किया था वो भी मेरा यहाँ पे कन्वर्ट हो गया। तो देखा दोस्तों, आप लोगों ने पेंट में कितना आसान है, आप अपने फाइल को साइज को रिड्यूस करके ऑनलाइन फॉर्म अब आप आसानी से भर सकते हैं। और फ्रेंड्स, आपको कैसा लगा मेरा वीडियो? पसंद आया तो लाइक और कमेंट्स जरूर करेंगे। और न्यू व्यूअर्स, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल जरूर बजाएं ताकि मेरे इंटरेस्टिंग वीडियो का सबसे लिंक सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय।